अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। तो हम नरेशन पढ़ रहे थे तो लेक्चर थ्री हमने कंप्लीट कर दिया। अब हम लेक्चर 4 की ओर जाएंगे। तो हम पढ़ रहे थे यूनिवर्सल ट्रुथ्स बिल्कुल चेंज नहीं होते हैं, हैबिचुअल फैक्ट्स और हिस्टोरिकल इवेंट्स वो चेंज नहीं होते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, मैं आपको कुछ एग्जांपल्स बताऊंगा उनकी, आप इनको ध्यान से देखिए। मैं लिखूंगा he said to me, he said to me. हाँ, तो मैं एक हिस्टोरिकल इवेंट बताऊंगा, Taj Mahal is in Agra. देखो बेटा, ये जो मैंने ताजमहल इज़ इन आगरा लिखा, ये यहाँ पे हिस्टोरिकल इवेंट है, मतलब ताजमहल आगरा में था, है और रहेगा, इसलिए इज़ चेंज नहीं होगा। तो सेड टू चेंज होगा किसमें, टोल्ड में। He told me that Taj Mahal is in Agra. शाबाश बेटा। तो हम द ताजमहल भी लिख सकते हैं क्योंकि ये प्रॉपर बिल्डिंग है। अच्छा, तो हिस्टोरिकल इवेंट रहा। मैं बताऊंगा आपको he says comma comma start cow gives us milk. तो गाय क्या देती है, हमें दूध देती है। ये हैबिचुअल फैक्ट है, मतलब वो हमेशा से ही दूध दे के आई है। हम लिखेंगे he says that cow gives us milk. तो ये हैबिचुअल में, हैबिचुअल में आ गया। मैं लिखूंगा the teacher said, the teacher said the sun is a star, the sun is a star. Teacher ने कहा कि सन एक स्टार है। देखो बेटा, the teacher said the sun is a star, हम लिखेंगे the teacher said that the sun is a star. ये मैंने चेंज क्यों नहीं किया, क्योंकि सन एक स्टार है, क्योंकि ये यूनिवर्सल ट्रुथ है डियर स्टूडेंट्स। अच्छा, तो मैं आपको कुछ और एग्जाम्पल्स यहाँ पे देता हूँ, अगर आप, अ, एग्जाम्पल पे कंसंट्रेट करोगे तो इंशाल्लाह समझ आएगा। He said to me, he said to me, शाबाश। He said to me trees releases oxygen. Trees क्या रिलीज करते हैं, ऑक्सीजन को। इसमें आएगा सेड टू में टोल्ड आ जाएगा, ही आ जाएगा। He told me that trees releases oxygen. ये रहा बेटा, क्या रहा, यूनिवर्सल ट्रुथ, मतलब जो कायनात ने एक्सेप्ट कर दिए है। इनको ना करने से, इनको अगर हम चेंज करेंगे तो कायनात इम्बैलेंस्ड हो जाएगा। अच्छा, मैं लिखूंगा यहाँ पे he said to me He said to me London is a big city. देखो बेटा, this is historically true, London एक बहुत बड़ी सिटी है। हम लिखेंगे he said, he told me that London is a big city. अच्छा बेटा, आप मुझे ये क्लियर करके दे दो। He said to me, he said to me, अच्छा, I will go there. यहाँ पे आप अच्छे से ध्यान दीजिए, I will go there. देखो ये जो विल है ये किस पे, पहले इस पे ध्यान दीजिएगा, हेल्प ये जो मॉडल ऑक्सिलरी है वो कैसे चेंज होते हैं। कैन होता है कुड में, शल जो होगा वो शुड में होता है, मे जो होगा ये माइट में होता है, अच्छा टुडे जो होगा ये that day में होता है, टुमारो जो होगा ये डे बिफोर में चेंज होता है। अच्छा अच्छा, इज़ तो पता ही है ये किस में चेंज होता है, वाज में होता है। अच्छा हैव जो होता है बेटा ये हैड में होता है, जो हैड होता है वो हैड ही रहता है, और विल जो होगा वो वुड में चेंज होता है। डियर स्टूडेंट ध्यान रखना आपको, अगर इनमें से आप कोई चेंज करोगे रिपोर्टेड स्पीच में तो आने वाली जो भी फॉर्म होगी, मतलब वर्ब फॉर्म जो भी होगी वो वही रहेगी, मतलब वो बेस फॉर्म में ही रहेगी। आप यहाँ पे ध्यान दीजिए, मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे देखो बेटा, मैं लिखूंगा he said to me that, बिल्कुल गलत हो गया, हमें यहाँ क्या लिखना है, he told me that he would go there, go there. बेटा मैंने गान क्यों नहीं लिखा यहाँ पे, क्योंकि मैंने ऑलरेडी वर्ब फॉर्म ये जो मॉडल ऑक्सिलरी की मॉडल ऑक्सिलरी चेंज कर दिया है, तो मैंने इसलिए गो ही रखा। तो दूसरी एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ। He said comma comma start I can lift this stone, this that में होता है, हाँ शाबाश। देखो बेटा मैं लिफ्टेड नहीं करूंगा यहाँ पे, मैं can change करने जा रहा हूँ। देखो क्योंकि डबल पास्ट रिपोर्टेड स्पीच में नहीं आता है। He said that he could lift that stone. देखो बेटा मैंने लिफ्ट this stone नहीं किया, मैंने लिफ्ट that stone कर दिया, क्योंकि मैं लिफ्टेड चेंज नहीं करूंगा, क्योंकि मैंने ऑलरेडी क्या could can किस में चेंज कर दिया, कुड में मैंने ये चेंज कर दिया। He said that he could lift that stone, मैंने क्यों चेंज कर दिया, कुड मैंने चेंज कर दिया। अच्छा मैं लिखूंगा he said I will have been going there, going there. तो बेटा इसमें क्या आ जाएगा? He said that he would have been going there. देखो बेटा, जो मैंने have been लिखा है, मैं ये हैड बीन में चेंज नहीं करूंगा क्योंकि मैंने ऑलरेडी will change कर दिया। जब आप हेल्पिंग वर्ब चेंज करोगे तो आप जो नेक्स्ट फॉर्म जो होगी वर्ब फॉर्म वो चेंज नहीं होती है। अच्छा, the teacher said, the teacher said we will win this match, win this match. तो बेटा हम लिखेंगे the teacher said that they would, कर दिया मैंने change, they would win the match. तो लास्ट लेक्चर में इसे कल बताऊंगा। Thank you my dear student.